सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। इस समय कई तरह की चर्चा का बाजार गर्म है। कहीं कोरोना की आहट है तो कहीं स्वास्थ्य विभाग की तैयारियां हैं, कहीं बेरोजगारी की बात है तो कहीं दूरदर्शिता की बात है, कहीं नीति की बात है तो कहीं विदेश नीति की बात है, और कहीं उत्तर प्रदेश की बात है तो कहीं दिल्ली की बात है। और अगर हम चर्चा माने तो आज बड़ी चर्चा का विषय तो एक ये रहा है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज उत्तराखंड के दौरे पर हैं और इस दौरान वो अपने परिवार के साथ मुलाकात भी करेंगे। यानी 28 साल के संन्यास के बाद मुख्यमंत्री पहली बार जब अपने गृह जनपद जाएंगे, हालांकि उत्तराखंड का दौरा उन्होंने पहले भी किया है, पर आज वो अपने परिवार से मिल रहे हैं, मुलाकात उनकी हुई है। तो निश्चित रूप से एक बड़ी चर्चा का विषय है कि आज उन्होंने अपने परिवार से मुलाकात की। तो वहीं दूसरी सबसे बड़ा चर्चा का विषय इस समय चल रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी बड़ा नाम है और जिस रूप जिस तरह से उन्होंने लंबे समय तक गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में सेवाएं दी, उसके बाद 2014 में जब देश के प्रधानमंत्री बने, उसके बाद से लगातार वो विदेश नीति को लेकर बड़ी मेहनत करते नजर आ रहे हैं। और उनकी विदेश नीति की स्थिति का अंदाजा आप इसीलिए लगा सकते हैं कि मनमोहन सिंह ने अपने 10 साल के कार्यकाल के दौरान 93 देशों की यात्रा की, तो वहीं मनमोहन सिंह का ये रिकॉर्ड प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मात्र साढ़े चार साल के कार्यकाल के दौरान तोड़ दिया। और नए रिकॉर्ड की बात करें तो प्रधानमंत्री का जो भी हाल का 2, 3 और 4 मई का दौरा है, जिसमें वो डेनमार्क, जर्मनी और फ्रांस की यात्रा पर है, इस दौरे को मान लिया जाए पूरा पूरा हो ही जाएगा तो जो देश की पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय इंदिरा गांधी, उनकी जो 113 यात्राएं का जो रिकॉर्ड था, जो उन्होंने 15 साल के कार्यकाल के दौरान पूरी की थी, वो रिकॉर्ड के उन्होंने बराबरी कर ली है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और तिरसठ उन तिरसठवां दौरा उनका ये रहा है और तिरसठ दौरे के तहत उन्होंने लगभग लगभग 113 देशों की यात्राएं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर ली है। यानी कि 15 साल के कार्यकाल की बराबरी उन्होंने अपने मात्र 7 साल के कार्यकाल में पूरी कर ली, यानी लगभग लगभग आधे साल आधे कार्यकाल में पूरी कर ली है। और साथ ही साथ हम देख रहे हैं लगातार जिस तरह से उनकी विदेश नीति की चर्चा हो रही है, क्योंकि लगातार उनकी दूरदर्शिता होती है कि हम दौरों के माध्यम से एक आपसी सामंजस्य बेहतर करें, नीतियां बेहतर करें, चाहे वो आर्थिक आधार पे हो, चाहे जलवायु परिवर्तन पे हो, चाहे शिक्षा के ऊपर हो, और चाहे विश्व में शांति के लिए हो। उनका हमेशा झुकाव तमाम नीतियों पर रहता है और जिसके माध्यम से वो लगातार जब देशों में यात्रा करते हैं तो वहां पर 25-25 बैठकों में भाग लेते हैं। आठ आठ सात सात राष्ट्राध्यक्षों से उनकी मुलाकात होती है। अगर मैं आपको बता दूं कि 2022 का जो उनका पहला दौरा है, जिसमें वो जर्मनी, डेनमार्क और फ्रांस की यात्रा पर हैं, हालांकि आज डेनमार्क में है, जर्मनी रहे हैं और फ्रांस कल रहेंगे, पर इस दौरे के दौरान भी उन्होंने लगभग लगभग 25 बैठकों में भाग लिया जाएगा उनके द्वारा, जिसमें लगभग लगभग 19 बैठकों में भाग वो ले चुके हैं। तो लगातार उनकी जो कार्यशैली है वो बताती है कि दूरदर्शिता बहुत ज़्यादा है। मैंने आपको आंकड़े इसलिए बताया कि आंकड़े की जो आंकड़ा स्वर्गीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 15 साल के कार्यकाल में पूरा किया था, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अब तक लगभग लगभग 7 से 8 साल के कार्यकाल में उस बराबरी कर ली है और पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के रिकॉर्ड की बराबरी उन्होंने मात्र साढ़े चार साल के कार्यकाल में कर ली थी। अब यूरोप यात्रा चूंकि महत्वपूर्ण है और इस यात्रा के माध्यम से वो लगातार जो रूस यूक्रेन युद्ध है इस पर भी नजर बनाए हुए हैं। और पहल तो आपने देखी है जिस तरह से जब रूस ने यूक्रेन पे हमला किया, आज भी हमला चल रहा है, लगातार युद्ध जारी है, जिस तरह से वहां पर छात्रों को निकाला गया और तमाम तरह के संदेश उस समय दिए गए और ये भी देखा गया कि जब उन्होंने बताया कि हम भारतीय छात्र हैं तो उन्हें पूरी एक रियायत के साथ, पूरी सुविधा के साथ, पूरी व्यवस्थाओं के साथ वहां से रवाना किया गया अपनी वतन वापसी के लिए। तो यहाँ पर जो विदेश नीति है बिल्कुल चर्चा का विषय है और इस यूरोप यात्रा से क्या सिद्ध करने वाले हैं आगे भी हम और चर्चा करेंगे। पहले देखते हैं रिपोर्ट।
पीएम का मिशन यूरोप, विदेशों में भारत माता के नारों की गूंज। जर्मनी डेनमार्क में मोदी मोदी। वंदे मातरम की तस्वीरें किसी भी भारतीय का सीना गर्व से चौड़ा कर देंगी, क्योंकि ये नज़ारा स्वदेश का नहीं बल्कि विदेश का है। जी हाँ, ये खूबसूरत तस्वीरें बर्लिन से सामने आई हैं, जहां बेहद गर्मजोशी के साथ पीएम मोदी का स्वागत किया गया। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन यूरोपीय देशों जर्मनी, डेनमार्क, फ्रांस की तीन दिनों की यात्रा के पहले चरण में सोमवार को जर्मनी पहुंचे थे, जहां उन्होंने जर्मनी के चांसलर ओलाफ स्कोल्ज़ से मुलाकात की और विदेश यात्रा के अंतिम दौर में प्रधानमंत्री मोदी कुछ समय के लिए फ्रांस में ही रुकेंगे। यहाँ वो फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों से बातचीत करेंगे।
भारत और फ्रांस के बीच इस साल कूटनीतिक रिश्तों के 75 साल पूरे होने जा रहे हैं, लेकिन पीएम की ये यात्रा ऐसे वक्त हो रही है जब यूक्रेन पर रूसी हमले को लेकर पश्चिमी देश लगातार रूस की आलोचना कर रहे हैं, यूक्रेन को हथियार भेज रहे हैं और भारत पर दबाव बना रहे हैं कि वो भी आलोचना का हिस्सा बने। इसके अलावा जर्मनी सहित पश्चिमी देश रूस के तेल, कोयले और गैस पर भारी निर्भरता कम करने के लिए कदम भी उठा रहे हैं, जबकि यूक्रेन हमले के मद्देनजर चांसलर ओलाफ शॉल्स जर्मनी की सुरक्षा मजबूत करने के लिए सेना में 100 अरब यूरो का निवेश करने की घोषणा कर चुके हैं। साल 2022 की नरेंद्र मोदी की ये यात्रा कई मायनों में अहम है, जिसमें पहला कारण ये है कि पीएम मोदी की ये 2022 की पहली विदेश यात्रा है। दूसरा, जिन तीन देशों की यात्रा पर पीएम गए हैं वे तीनों ही रूस यूक्रेन की जंग में बढ़ चढ़कर यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं। भारत ने अब तक इस मुद्दे पर अपनी नीति तटस्थ बनाकर रखी है। अमेरिका और जापान सहित यूरोप के कई देश भारत पर रूस की आलोचना करने का दबाव बनाने की कोशिश कर चुके हैं, लेकिन अब तक भारत ने रूस के खिलाफ एक भी शब्द नहीं कहा है। तीनों देशों की यात्रा पर निकलने से पहले पीएम मोदी ने कहा है कि मेरी यूरोप यात्रा ऐसे समय में हो रही है जब यूरोप कई चुनौतियों का सामना कर रहा है। मैं अपने यूरोपीय भागीदारों के साथ सहयोग की भावना को मजबूत करने का इरादा रखता हूं, जो भारत की शांति और समृद्धि में महत्वपूर्ण साथी हैं। साथ ही आपको बता दें कि पीएम मोदी करीब छह महीने बाद विदेश दौरे पर गए हैं। आखिरी बार पीएम मोदी पिछले साल 29 अक्टूबर से लेकर 2 नवंबर तक इटली और यूके की यात्रा पर गए थे। कोरोना काल में पीएम मोदी का ये चौथा विदेश दौरा होगा। 2021 में पीएम मोदी तीन बार विदेश दौरे पर गए थे, जबकि 2020 में उन्होंने किसी भी देश का दौरा नहीं किया था। इस पहली विदेश यात्रा से पहले यूरोप के कई नेताओं ने भारत का दौरा किया था। इनमें ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन, यूरोपियन यूनियन की प्रमुख उर्सला वान डर लेन भी शामिल थे। दिल्ली में आयोजित रायसीना डायलॉग में भाग लेने के लिए भी बहुत से नेता भारत आए थे। Bureau report, prime TV.
तो आपने देखा कि किस तरह से यूरोप दौरा की जो यहाँ पर पटकथा है वो रची गई है और किस नीति के तहत वहाँ यूरोप में गए हैं। उन्होंने कहा भी है कि इस समय जो रूस और यूक्रेन का जो संघर्ष चल रहा है उसके बीच ये दौरा बहुत अहम है। दौरे की अगर बात करें तो मैंने आपको पहले भी बताया कि लगभग लगभग तिरसठवां विदेशी दौरा है और तिरसठवें विदेशी दौरे में उन्होंने लगभग लगभग 113 देशों की यात्रा इसमें शामिल हो गई है। यानी पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय इंदिरा गांधी के रिकॉर्ड की बराबरी कर चुके हैं, वो भी अपने आधे कार्यकाल में। जो रिकॉर्ड स्वर्गीय इंदिरा गांधी ने अपने पंद्रह साल के कार्यकाल बनाया था, वो रिकॉर्ड पीएम मोदी ने लगभग लगभग साढ़े सात साल के कार्यकाल में बना लिया है। और अगर इस रिकॉर्ड की हम शुरुआत की बात करें तो इसकी शुरुआत 15 जून 2014 से हुई थी। 15 जून 2014 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहली बार प्रधानमंत्री कुर्सी पर रहे थे, उस दौरान वो पहली बार अपने पड़ोसी देश भूटान भूटान की यात्रा पर गए थे और उन्होंने कहा था भूटान को सहयोग करना हमारा सबसे बड़ा धर्म है, क्योंकि पड़ोसी देश को भी आगे बढ़ाना है, उनको भी सहयोग करना है। और एक बेहतर पड़ोस नीति कहा जाता है कि हमारे जो समाज का परिचायक भी है कि पड़ोसियों का भी विशेष ध्यान रखना पड़ता है, और भूटान हमारा पड़ोसी है, जिसके तहत उन्होंने पहली यात्रा भूटान की की थी और भूटान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गर्मजोशी स्वागत किया गया था। और ये आपका पहला कार्यकाल था। उसके जब दूसरा कार्यकाल उनका शुरू हुआ तो 15 जून 2019 को उन्होंने मालदीव और श्रीलंका की यात्रा की। और ये भी हम पड़ोसी देश ही मानेंगे, क्योंकि श्रीलंका ही बगल में है, बहुत दूर नहीं है, और मालदीव भी पास है। और साथ ही साथ अगर हम वहाँ की आबादी की बात करें, वहाँ के लोगों की बात करें और वहाँ के पर्यटन व्यवस्था की बात करें तो बहुत कुछ भारत के ऊपर निर्भर भी है और जुड़ाव भी है, पास भी है, तो इसको ही पड़ोसी देश ही मानेंगे। और दूसरे कार्यकाल की शुरुआत भी उन्होंने पड़ोसी देश के दौरे के साथ की। यूं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमेशा वसुधैव कुटुंबकम की भावना के साथ चलते हैं, पर उनका मानना हमेशा से ये रहता है कि अगर हम बेहतर काम करेंगे, अगर हम बेहतर नीति के साथ चलेंगे तो हमारे पड़ोसी भी खुश रहेंगे और साथ में हम भी खुश रहेंगे। और उनका हमेशा से कहना यह है कि परस्पर जो सामंजस्य होता है उससे आपका आर्थिक आधार ही मजबूत होता है, सामाजिक आधार ही मजबूत होता है और दुनिया भी एक अलग तरह के प्रेम के आवेश में रहती है और संघर्षों की जो बात होती है वो दूर हो जाती है और संघर्ष नहीं होते हैं। हालांकि भारत हमेशा से ये प्रयास करता है कि रूस, अमेरिका, चीन, जापान जैसे बड़े देश, जर्मनी जैसे, ब्रिटेन जैसे बड़े देश हमेशा ही भारत के साथ वे बेहतर सामंजस्य के साथ काम करें और वो लगातार होता भी है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हमेशा से विदेश यात्राओं का ये उद्देश्य भी रहता है कि आर्थिक आधार पर सामंजस्य के अलावा परमाणु मुद्दे पर, सुरक्षा नीति पर, शांति व्यवस्था पर, जलवायु परिवर्तन पर और तमाम ऐसे बड़े मुद्दे जिनका सीधा सीधा असर हर देश पर पड़ता है, चाहे विश्व का कोई भी देश हो, वहां पर किया जाए। और चर्चा भी ऐसी ही होती है। मैंने आपको बताया कि अभी यूरोप दौरे में लगभग लगभग 25 बैठकों में भाग लेंगे, जिसमें 19 बैठकें हो चुकी है, लगभग 6 बैठकें अभी बाकी है। तो यहाँ पर जो विजन होता है बहुत स्पष्ट होता है कि हमको टाइम टू टाइम किन लोगों से मिलना है, भारत नागरिक सम्मेलन वहाँ पर जो आज डेनमार्क में हुआ, वहाँ पर भाग लिया। वहाँ पर भी एक विशेष पटकथा रची गई कैसे काम करना है, और उन्होंने अपने बयान में भी दिया कि किस तरह से इस समय जो रूस यूक्रेन का संकट चल रहा है, इस समय देश को, दुनिया को किस तरह से एक बेहतर संदेश देना है, एक कैसे सामंजस्य स्थापित करना है, जिससे आने वाले समय में ये स्थिति निर्धारित ना हो पाए कि जो देश हों उनके बीच में संघर्ष की स्थिति कम से कम बने। अगर हम दौरों की बात करें तो दौरों का जो इतिहास बहुत पुराना रहा है, और अगर हम उन दौरों की बात करें तो देश के एक प्रधानमंत्री ऐसे भी रहे हैं, पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह, जिन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान एक भी विदेश यात्रा नहीं की थी। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह भी है कि इन दौरों के बीच में अगर पाकिस्तान की चर्चा ना हो तो भी ये मुद्दा बेमानी होगा। तो मैं आपको बता दूं, अगर पाकिस्तान यात्राओं की बात करें तो उन्नीस सौ तिरपन में जवाहरलाल नेहरू बतौर प्रधानमंत्री वहां गए थे, 1960 में भी गए थे। उसके बाद फिर स्वर्गीय राजीव गांधी उन्नीस सौ नवासी में, 1990 में वहां पर बतौर प्रधानमंत्री गए दूसरी बार। उसके बाद अगर प्रधानमंत्री की बात करें तो अटल बिहारी वाजपेयी 1999 में पाकिस्तान गए थे। हालांकि उसके बाद वहां पर कारगिल युद्ध शुरू हो गया था, जो कि आपने देखा है, जिसमें ऑपरेशन विजय के माध्यम से भारत ने जीत हासिल की थी और तमाम बड़ी संख्या में लोग मारे गए थे। और 2004 में भी अटल बिहारी वाजपेयी समझौता एक्सप्रेस के तहत वहां पर गए थे और प्रयास किया शांति का। और अटल बिहारी वाजपेयी के जाने के 11 साल बाद यानी 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पाकिस्तान गए और पाकिस्तान में उन्होंने 150 मिनट का बहुमूल्य समय बिताया। हालांकि ये दौरा की अगर बात करें, 2015 दौरे की बात करें तो ये दौरा महज रूस का था और रूस दौरे के बाद अचानक ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निश्चय किया कि वो अफगानिस्तान भी जाएंगे और वहां पर वो अफगानिस्तान भी गए और अफगानिस्तान में जाकर उन्होंने जो काबुल में जो संसद बनाई गई, जिसमें भारत सरकार के द्वारा 9 करोड़ डॉलर की मदद की गई थी, उसका उद्घाटन भी किया। और काबुल से वापसी होते समय अचानक प्रधानमंत्री पाकिस्तान गए और पाकिस्तान जब आप पहुंचे तो ये जो सूचना थी ये विश्व के हर नेता को, हर कम्युनिटी को और ख़ास तौर से भारत और पाकिस्तान के निवासियों को चौंकाने वाली बात थी। उनकी ये कोई नियोजित योजना नहीं थी। मैंने आपको बताया कि रूस के दौरे पे गए थे, रूस के बाद अचानक अफगानिस्तान पहुंचे और अफगानिस्तान का, अफगानिस्तान के बाद जाने के बाद काबुल से सीधे वो पाकिस्तान चले गए। पाकिस्तान में उनका उस समय के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ द्वारा गर्मजोशी स्वागत किया गया और उन्होंने इस दौरान नवाज शरीफ को उनके छियासठवें जन्मदिन की बधाई भी दी।
इसके बाद वो रावलपिंड स्थित नवाज शरीफ के घर भी गए और वहां पर लगभग लगभग एक डेढ़ घंटे उनकी नवाज शरीफ से बैठक भी हुई, चर्चा भी, मुलाकात भी हुई। और उसके बाद प्रधानमंत्री दिल्ली पहुंचे, यानी उनका नाश्ता भी काबुल में हुआ। काबुल के बाद उनका लंच हुआ वो पाकिस्तान में हुआ और फिर दिल्ली आए तो उन्होंने डिनर दिल्ली में किया। तो अचानक अफगानिस्तान पहुंचना, अफगान अचानक पाकिस्तान पहुंचना अपने आप में एक बेहतर विदेश नीति का परिचायक है कि कैसे अचानक नवाज शरीफ के पास पहुंच गए, उनको बताया, नवाज शरीफ ने भी उनको एयरपोर्ट पर गार्ड ऑफ ऑनर दिया और साथ ही साथ उनको अपने घर भी ले गए, महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा भी हुई। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बताया कि अगर अटल बिहारी वाजपेयी 11 साल पहले जा सकते हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी जा सकते हैं। हालांकि ये दौरा कोई पूर्व नियोजित दौरा नहीं था और माना जा रहा था कि जब उनका दौरे की बात की थी तो 2016 में पाकिस्तान की तरफ से उनको न्योता भेजा गया था, पर 2016 में की तरफ उनकी तरफ ध्यान नहीं गया, ना वो उस दौरे पे गए। उसके पहले ही 2015 में एक बिना किसी नियोजना के वो पाकिस्तान पहुंच गए और वहां पर लगभग लगभग 150 मिनट की वो उनका दौरा रहा था। तो अगर हम नीतियों की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार नीतियों के माध्यम से, विदेश यात्राओं के माध्यम से एक बेहतर सामंजस्य विश्व परिदृश्य बना रहे हैं। और यहाँ तक कि जो भी विश्व बिरादरी के बड़े नेता हैं वो भी लगातार गर्मजोशी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत करते हैं। तो क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करते हैं? सबसे बड़ी बात है कि जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसी भी विदेशी दौरे पर जाते हैं तो वहां पर वो प्रवासी भारतीयों से मिलना नहीं भूलते और इसके पहले ही वहां के दूतावास के माध्यम से वहां के प्रवासी भारतीयों को बता दिया जाता है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब दौरे पे आने वाले हैं। और व्यापक प्रचार के माध्यम से बड़ी संख्या में वहां पर प्रवासी भारतीय अपने देश के प्रधानमंत्री यानी नरेंद्र मोदी से मिलने चले आते हैं। और जैसा कि हमने ऐसा कार्यक्रम में देखा है, जब अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के अगुवाई में वहां पर हार्डी मोदी कार्यक्रम हुआ था तो बड़ी संख्या में वहां पर लोगों ने गर्मजोशी के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत किया था। और हमेशा से ही उनकी नीति रही है कि हम बेहतर कल के लिए बेहतर नीति बनाएंगे, चाहे आर्थिक आधार की बात हो, चाहे पारस्परिक सामंजस्य की बात हो, चाहे युद्ध नीति की बात हो, चाहे सुरक्षा की बात हो, चाहे जलवायु की बात हो, चाहे ग्लोबल वार्मिंग की बात हो और चाहे शांति प्रस्तावों की बात हो। उनका हमेशा से ये मानना रहता है कि हम जब बेहतर योजना बनाएंगे, बेहतर रणनीति बनाएंगे, बेहतर सामंजस्य बनाएंगे तो आने वाला समय विश्व परिदृश्य के लिए बहुत अच्छा होगा और सारे विश्व के जितने भी देश हैं सभी शांति के साथ अपने आर्थिक मोर्चों पर बेहतर प्रगति करते नजर आएंगे और यही उनकी हमेशा से उद्देश्य रहता है।
और केमिस्ट्री की बात कि केमिस्ट्री कैसी रहती है, आपसी मेलजोल कैसा रहता है, तो ये मेलजोल हम पहले भी देख चुके हैं। ये मेलजोल हमने अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा के साथ भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का देखा। उसके बाद जब डोनाल्ड ट्रंप राष्ट्रपति बने, उनके साथ भी हमने इनकी केमिस्ट्री देखी। और अब जो बाइडेन, जो इस समय वर्तमान में राष्ट्रपति अमेरिका के, उनके साथ भी इनकी केमिस्ट्री देखने वाली है। वो भी गर्मजोशी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत करते नजर आते हैं और बाकायदा उनको सम्मान भी देते हैं और बाकायदा हर चीज़ों पर चर्चा भी होती है। तो कहीं रूस की बात, तो रूस में व्लादिमीर पुतिन के साथ कैसे उनके संबंध है वो अब जगजाहिर है। अभी हाल में जिस तरह से रूस यूक्रेन संकट चल रहा है, वो संकट में भी भारतीय छात्रों को किस तरह से रूस के माध्यम से, यूक्रेन के माध्यम से निकाला गया, वो जगजाहिर है, सबको पता है। और इस नीति की सराहना पूरे विश्व परिदृश्य में हुई थी। खासतौर से भारतीयों में बेहतर संदेश गया कि अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का किसी भी देश के साथ सामंजस्य बेहतर है तो वे कुछ भी कर सकते हैं और अपने भारतीयों लोगों को, प्रवासियों को, चाहे भारतीय छात्रों को, चाहे भारतीय व्यापारियों को बहुत सहज के साथ अपने देश वापस ला सकते हैं। और ये कोरोना टाइम में भी हमने देखा। और साथ ही साथ अगर फ्रांस की बात करें तो वहाँ के जो प्रधानमंत्री या वहाँ के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रों, उनके साथ भी इनकी जो केमिस्ट्री है वो सबने देखी है। चाहे सऊदी अरब के सुल्तान उल सलमान, उनके साथ भी इनकी केमिस्ट्री देखी है कि वहाँ पर वो गए थे और उन्होंने कहा था कि सऊदी अरब की जेल में जो भारतीय छोटे मोटे अपराधों में बंद हैं उनको रिहा किया जाए, और उनकी बात वहाँ के सुल्तान ने मान ली थी और उन कैदियों को रिहा कर दिया था जो छोटे मोटे अपराधों की श्रेणी में सऊदी अरब की जेलों में बंद थे। तो सबसे बड़ी बात है, इन कार्यक्रमों के माध्यम से, इन नीतियों के माध्यम से, दौरे के माध्यम से प्रधानमंत्री तमाम तरह के उद्देश्यों के साथ जाते हैं और उन उद्देश्यों की पूर्ति करना इनका नैतिक दायित्व है और उस नैतिक दायित्व को ये पूरा करते नजर भी आते हैं। हालांकि विपक्ष उनके दौरों पर सवाल भी उठाता है, कहता है बड़े खर्चा होता है, पर कहीं ना कहीं खर्चे के बीच आप ये भी देखिए जो विदेश नीति बेहतर होती जा रही है, जो व्यवस्थाएं बेहतर होती जा रही हैं, जो भारत का एक जो कद है वो लगातार बढ़ता चला जा रहा है। जिस तरह से वहां पर विदेशों में जाके भारत माता की गूंज हो रही है और वहां पर जिस तरह से प्रवासी भारतीयों में एक गर्मजोशी का माहौल रहता है, वो अपने आप में एक अलग ललक बनाता है और दिखाता है कि भारत अगर विश्वगुरु कहा जाता है तो विश्वगुरु बन भी सकता है। और यही शुरुआत विश्वगुरु बनने की होती है जब भारत बड़े बड़े फैसलों में अपनी राय देता है और बड़े बड़े फैसलों में अपनी सलाह देता है। तो निश्चित रूप से वो दिन दूर नहीं जब भारत एक बड़े स्तर पर विश्व गुरु की भूमिका इस विश्व में निभाएगा। भले ही हमारी सेना, सेना देश की की जो सेना है, आर्मी भारतीय सेना है, वो विश्व की सबसे बड़ी दूसरी सेना है। चीन हमसे आगे है 22 लाख सेना के साथ। पर कहीं ना कहीं इस बात का जो गर्व है या घमंड है वो भारतीय नेतृत्व को नहीं है, ना भारतीय रक्षा विशेषज्ञों को है, ना रक्षा मंत्री को है। उनका कहना है कि हम देश की सुरक्षा करना चाहते हैं, देश की सुरक्षा से कोई समझौता नहीं रहेगा और साथ ही साथ प्रयास ये रहता है कि विदेश नीति बेहतर हो कि सभी देश अपने सुकून के साथ अपनी जिंदगी जिए, अपनी समस्याओं को स्वयं हल करें, आर्थिक आधार मजबूत हो और बेहतर व्यापारिक जो समझौते हों वो लगातार बने रहें। और समझौते की बात तो मैंने आपको बता दी कि समझौते के समय जब रूस के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे तब व्लादिमीर पुतिन जो वहाँ के राष्ट्रपति है वो खुद आए थे और उन्होंने समझौते की डील पर हस्ताक्षर किए थे। तो किस तरह से हस्ताक्षर किए और आगे व्यापारिक सामंजस्य बनाया, ये अपने आप में विदेश नीति की बेहतरीन झलक है। तो जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तिरसठ देशों, तिरसठ भारतीय दौरे किए हैं, विदेशी दौरे किए हैं और इन दौरों के माध्यम से उन्होंने लगभग लगभग 113 देशों की यात्राएं कर ली है। हालांकि खर्च हुआ है, पर इस खर्च के माध्यम से भाई कोई आदमी जाएगा तो खर्च तो उसमें होना लाजमी है, पर इस खर्च के माध्यम से जिस तरह से उन्होंने विदेश में भारत का डंका बजाया है, भारत के गूंज हुई है, भारत के लोगों में एक उत्साह जागा है, गर्मजोशी जागी है और साथ ही साथ व्यापारिक स्तर पर, सामाजिक स्तर पर, आर्थिक स्तर पर, युद्ध नीति स्तर पर, सुरक्षा नीति पर जिस तरह से बेहतर काम हो रहा है, लोग जान रहे हैं और भारत भी अब वो रुतबा रखने लगा है जो आने वाले समय में भारत को विश्व गुरु बना सकता है। और निश्चित रूप से ये प्रेरणा, ये बेहतर, ये व्यवस्था, ये मेहनत और ये लगन जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार दिखा रहे हैं, ये आने वाले समय में भारत को एक बेहतर कल के रूप में विकसित करेगी। तो दौरे होते रहेंगे और साथ ही साथ होते रहेंगी वैश्विक चर्चाएं और साथ ही साथ बैठक। पर यहाँ पर सबसे बड़ा मूल उद्देश्य ये होता है कि भारत को आगे कैसे लेके जाना है, भारत को विश्व परिदृश्य में कैसे विजयी बनाना है, ये सबसे बड़ा विषय है और सबसे बड़ा उद्देश्य है और सबसे बड़ी नीति है। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।